दोस्तों, आज की इस वीडियो में चैप्टर सात से हम कुछ जरूरी क्वेश्चन से करने वाले हैं और ये क्वेश्चन देखा जाए बहुत ही अच्छी क्वालिटी में बनाए गए हैं। अगर आप इन सभी क्वेश्चन को अच्छे से कर लेते हैं तो आपके पास होने चांस पक्के ही नहीं बल्कि आपकी परसेंटेज आने वाली है। जी दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त राज शर्मा। अगर आप हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको एन से जुड़े आपको हर अपडेट आपको समय समय पर आपको मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं क्वेश्चन आंसर से। तो बात करते हैं प्रश्न पहले की। प्रश्न पहले यहाँ पे हमारा पास कहा जाता है ओलंपिक के तत्वों को समझाइए कि यहाँ पर आप ओलंपिक है, ओलंपिक के जो हमारा पास तत्व बनते हैं कैसे क्या बनते हैं, इसकी कैसे क्या बात बनती है। अंतर्राष्ट्रीय शांति और समझ की आवश्यकता को अठारह सौ चौरानवे में पेरिस में बैरन पियरे डी कुबर्टिन के प्रयासों के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति और आधुनिक ओलंपिक की नींव रखने की आवश्यकता है। ओलंपिक संचालन केवल विजेता और प्रतियोगी तय करने की प्रतियोगिताओं के लिए नहीं था। अंतर्राष्ट्रीय शांति, मैत्री, सद्भावना और सामाजिक एकता बनाने के लिए ओलंपिक को चार्टर के रूप में वर्णित किया गया था। तो ये हमारा बनता है ओलंपिक के कुछ हमारा पर तत्व। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अब बात करते हैं प्रश्न दो की। प्रश्न दो में आपसे कहा जाता है हम खेलों में भाग क्यों लेते हैं अथवा हम खेल क्यों खेलते हैं। तो यहाँ देखा जाए कोई भी गेम्स होते हैं, चाहे इंडोर हो चाहे आउटडोर हो, तो हम उसमें क्या होते हैं, पार्टिसिपेट करते हैं। तो उसके फ़ायदे क्या है, हम क्यों खेल खेलते हैं, हम उसमें खेलते हैं, खेल खेलने में इंटरेस्ट क्यों लेते हैं, क्या फ़ायदा है हमारा पर। तो खेल शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य को बेहतर बनाने और सक्रिय नागरिकता और सामाजिक समावेश को बढ़ावा देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। खेल के माध्यम से बच्चे खोज, आविष्कार और सृजन करते हैं। वे सामाजिक कौशल भी विकसित करते हैं, अपनी भावना को व्यक्त करना सीखते हैं और अपनी क्षमताओं के बारे में विश्वास हासिल करते हैं। खेल एक शक्तिशाली सामाजिक शक्ति भी है। खेल विभिन्न जातीय, संस्कृति, धार्मिक, भाषा और सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि के लोगों को करीब लाते हैं। तो यहाँ पर देखा जाए खेल खेलने के यहाँ पे हमारा पर देखा कई सारे वजह बनती है कि खेल यहाँ पे हमारा पर जो है व्यक्ति का मनोरंजन ही नहीं करता, उसका यहाँ पर देखा जाए शरीर को स्वस्थ चुस्त बनाता है, उसके व्यक्ति के मस्तिष्क को अपना जो है काफ़ी तेज बनाता है, काफ़ी अपना जो शांत रखता है और अपना देखा जाए सामाजिक रूप से, आर्थिक रूप से और अपना देखा जाए सांस्कृतिक रूप से भी हमारा पर खेल खेलना बहुत ज़रूरी होता है। तो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अब बात करते हैं प्रश्न नंबर तीन की। प्रश्न तीन में आपसे कहा जाता है क्या खेल शांति और सद्भाव को बढ़ावा दे सकते हैं। तो यहाँ देखा जाए बिल्कुल दे सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे इंटरनेशनली बहुत सारे खेल खेले जाते हैं ताकि एक दूसरे देशों के प्रति अपना जो है सद्भावना, शांति, इन चीज़ों को बढ़ावा मिल सके।
खेल शांति, सहिष्णुता और समझ को बढ़ावा देने के लिए एक महत्वपूर्ण साधन है, जो विभिन्न लोगों को विभिन्न संस्कृतियों और धर्म के साथ जोड़ते हैं। इसके मूल्य जैसे कि सामूहिक कार्य, निष्पक्षता, अनुशासन और सम्मान को दुनिया भर में समझा जाता है और इसका उपयोग एकजुटता और सामाजिक सहयोग की उन्नति में किया जा सकता है। अंतर्राष्ट्रीय शांति और समझ को बनाए रखने के लिए अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का गठन किया गया था। तो यहाँ पे बिल्कुल है कि यहाँ पे अपना जो खेल है हमारे शांति और सद्भावना को बढ़ावा देता है। तो इसीलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अब बात करते हैं प्रश्न चार की। प्रश्न चार हमसे कहा जाता है समूह सामंजस्य क्या है। तो समूह सामंजस्य यानी कि पूरा पूरा ग्रुप है, वो पूरा पूरा जो ग्रुप है वो किसी चीज़ को लेके अपना क्या सामंजस्य में है, अपना जो है समूह में रहने या समूह के प्रति आकर्षित होने वाले सभी कारकों के योग को समूह सामंजस्य कहा जाता है। तो इसीलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अब बात करते हैं प्रश्न पाँच की। प्रश्न पाँच में से कहा जाता है खेल को सामाजिक गोद के रूप में क्यों जाना जाता है। तो ये देखा जाए काफ़ी जो है मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पे खेल को सामाजिक गोद के रूप में भी जाना जाता है। तो यहाँ पर देखा जरूर क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को आप जरूर ध्यान से देखिएगा। तो खेल लोगों को संपूर्णता और उत्साह से जुड़े रहने के लिए प्राप्त कारण प्रदान करते हैं, इसलिए खेल को सामाजिक गोद के रूप में भी जाना जाता है, जो लोगों को एक साथ बांधता है। क्योंकि यहाँ पे हमारा पास खेल ऐसी चीज़ है जो लोगों को अपनी ओर आसानी से खींचता है, लोगों में आपस में एक दूसरे के साथ संबंध बनाने में मदद करता है, आपस में दूसरे के साथ जो दोस्ती बनती है, विश्वास बनता है, शांति बनती है। तो ये यहाँ पे हमारा पास खेल को सामाजिक गोद के रूप में भी जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अब बात करते हैं प्रश्न छः की। प्रश्न छः में आपसे कहा जाता है व्यक्तिगत खेल और टीम के खेल में अंतर लिखिए। तो यहाँ पे हमारे पे क्या होता है, एक व्यक्ति वो होता है जो अपने लिए खेलता है, एक व्यक्ति वो होता है जो अपनी टीम के लिए खेलता है। तो यहाँ पे दोनों में क्या अंतर है आपको ये बताना है। एक व्यक्तिगत खेल में व्यक्ति अपने लक्ष्य को स्थापित करने के लिए खुद आगे बढ़ता है। टीम के खेल में नेता को अलग-अलग शैली की विविधता के साथ रहना पड़ता है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, व्यक्तिगत खेल में क्या होता है कि जो व्यक्ति है वो खेल खेल रहा है, लेकिन वो क्या कर रहा है, वो अपने खुद के लिए खेल खेल रहा है। वो चाहता है कि मेरा जो प्रदर्शन है वो बेस्ट लेवल का हो। जबकि अपना टीम के जो खेल होते हैं, तो टीम के खेल में क्या होता है कि जो प्लेयर्स होते हैं वो अपनी टीम के लिए खेलते हैं। अगर उन्हें कहीं अगर आगे जाना पड़े, कहीं पीछे आना पड़े, तो उन्हें पीछे आने में भी कोई चिंता नहीं है, क्योंकि वो जो खेल रहे हैं वो अपनी टीम के लिए खेल खेल रहे हैं। तो मिलजुल के वो खेलते हैं। वो चाहते हैं कि वो अपनी टीम को जिताए, ना कि खुद अपना ज़्यादा ना कुछ करे, क्योंकि वो अपने से पहले अपनी टीम को ज़्यादा महत्व देते हैं। जबकि व्यक्तिगत खेल में क्या होता है, वो अपना प्लेयर्स होता है वो सिर्फ अपने बारे में सोचता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
अब बात करते हैं प्रश्न नंबर सात की। प्रश्न नंबर सात है जो कि हमारे पास लास्ट क्वेश्चन है और यहाँ पे देखा जाए कि यहाँ पर देखा जाए नंबर ऑफ क्वेश्चन और क्वालिटी ऑफ क्वेश्चन दो चीज़ें होती है। तो यहाँ देखा जाए क्वेश्चन आंसर तो देखा जाए बहुत सारे हैं, लेकिन सारे क्वेश्चन आंसर मैं आपको नहीं कराता हूँ। यहाँ देखा जाए अगर सौ क्वेश्चन है तो सौ में से मुश्किल से मैं देखा जाए आपको दस पंद्रह क्वेश्चन ही कराता हूँ, क्योंकि यहाँ देखा जाए मैं मानता हूँ कि आपके पास इतना समय नहीं होता है कि आप इतने सारे क्वेश्चन करें, आपके पास थोड़ा ही समय होता है, क्योंकि आप में से कई ऐसे स्टूडेंट हैं जो कहीं ना कहीं जॉब करते हैं, कहीं ना कहीं अपना कुछ ना कुछ और चीज़ों से जुड़े हुए हैं, जो इतना समय नहीं दे पाते कि इतना कुछ पढ़े। तो ऐसे में देखा जाए मैं आपके लिए सिर्फ गिनती के ही जो टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं मैं वो लेकर आता हूँ, ताकि आप कम समय में अपनी अच्छी तैयारी कर सकें। तो यहाँ पे आप बात करते हैं प्रश्न नंबर सात की। प्रश्न नंबर सात में आपसे कहा जाता है खेल के माध्यम से राष्ट्रीय एकीकरण कैसे विकसित कर सकते हैं। खेल हमें खेल की भावना सिखाते हैं और यह हमारे सामाजिक जीवन में स्नेह का काम करते हैं। खेल हमें दोषों से निपटने में मदद करते हैं। यह हमें एक नेता बनने के लिए प्रेरित करता है। खेल के माध्यम से भाईचारे और दोस्ती की भावना को बढ़ावा दिया जाता है। विभिन्न खेल शारीरिक शिक्षा और खेल एकीकरण के बुनियादी घटकों जैसे कि सहयोग, रवैया, सहानुभूति, मित्रता, साथी की भावना, इच्छा, दूसरों के प्रति सम्मान, समन्वय, प्रेरणा, योग्यता, अखंडता, एकता, पहचान को विकसित करते हैं। तो ये यहाँ पर हमारा बनता है। तो दोस्तों यहाँ पर देखा जाए गिनती के मैंने यहाँ पर इस चैप्टर से इस वीडियो में मैंने यहाँ पर जो है सिर्फ सात क्वेश्चन कराए हैं। आपको इन क्वेश्चन को अच्छे से करना है। और यहाँ देखा जाए इस वीडियो को एक बार देखने से बात नहीं बनती है, यहाँ पर आपको जो है इस वीडियो को आपको बार बार आपको देखना पड़ेगा। जब भी आपको लगता है कि आप कुछ भूल रहे हैं, आपको कुछ याद नहीं आ रहा है, तो आप वीडियो को दोबारा से ज़रूर देखिए, ताकि इससे क्या होगा आपको दोबारा से अच्छे से रिविजन होगी। क्योंकि पढ़ाई ऐसी चीज़ होती है जो एक बार करने से नहीं होती, उसको बार बार अपना हमें करना होता है। तो चलो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.